आजकल ऑनलाइन सॉन्ग्स का काफ़ी ट्रेंड है। ऑनलाइन सॉन्ग्स को सुनने के लिए आप Spotify एप्लीकेशंस, गाना एप्लीकेशन या फिर आप jiosavan applications का इस्तेमाल करते हैं ऑनलाइन सॉन्ग्स को सुनने के लिए। लेकिन आप सॉन्ग्स को फाइल में डाउनलोड नहीं कर सकते हैं और उस सॉन्ग्स को बार-बार सुनते हैं तो आपका इंटरनेट खर्च हो जाता है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सॉन्ग्स को आप डाउनलोड कैसे करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले एक एप्लीकेशन है SpotiFlyer, जो कि आपको प्ले स्टोर में नहीं मिलेगा। इसे आप गूगल से या आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से इस एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद आप जिस भी एप्लीकेशंस का इस्तेमाल करना चाहते हैं, चाहे वो Spotify हो, गाना हो या फिर आप jiosavan applications को, इसको आपको क्या करना है, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद जो भी सॉन्ग्स को आप डाउनलोड करना चाहते हैं, सबसे पहले उसके लिंक को क्या करना है, यहाँ से कॉपी कर लेना है। उसके लिंक को कॉपी करना है। इसके बाद SpotiFlyer applications को ओपन करना है और जो भी आपने लिंक कॉपी किया उसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च वाला बटन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके जो सॉन्ग है वो SpotiFlyer में ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये सॉन्ग आपका डाउनलोड होने लगेगा। डाउनलोड हो जाने के बाद ये सॉन्ग्स जो है आपको इस तरह से दिखाई देगा, यहाँ पे टिक हुआ हुआ दिखाई देगा। इसके बाद जब आप फाइल मैनेजर ओपन करेंगे, जो आपने सॉन्ग्स डाउनलोड किया है यहाँ पे आपको दिखाई देने लगेगा। तो इस तरह से आप अपने फेवरेट सॉन्ग्स को ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए।